अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं लाई हूँ chicken dum biryani की रेसिपी, जिसे कि kachhe gosht ki biryani भी कहा जाता है, क्योंकि इसे हमें कच्चे में ही मसाला लगा के बनाना है, इसे हमें पकाना नहीं है पहले से चिकन को। और ये भटियारा स्टाइल में मैं आपके लिए लाई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं chicken dum biryani या kachhe gosht ki biryani बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। डेढ़ किलो मैंने यहाँ पर चिकन के पीसेस ले लिए, इस तरीके से इसे कट कर लिया है। अब इसे हम एक पतीले में डाल देंगे, हमें इसे मैरिनेट करना है। इसमें मैं दो टेबलस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूंगी। चिकन के पीसेस को आप यहाँ से चीरा लगा लीजिए ताकि इसमें मसाले अच्छी तरीके से अंदर तक चले जाए। इसमें मैं एक टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर दूंगी। एक टेबलस्पून भर के गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। ये मेरे घर का बना हुआ मसाला है। दो टेबलस्पून भर के हम इसमें धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। हाफ टेबलस्पून नमक ऐड कर देंगे। ये हाफ टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है मैंने, इसे आप कम या ज़्यादा कर सकते हो क्योंकि ये तीखी नहीं होती है, इससे कलर अच्छा आता है। एक प्याला यानी कि एक कप मैंने दही लिया है। याद रहे कि दही खट्टी नहीं होनी चाहिए ज़्यादा। दो मीडियम साइज़ के टमाटर है, इसे मैंने कट करके रख दिया था, ये डाल देंगे हम। अब इसे हम हाथों की मदद से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे हाथों से ही मिलाना है, तभी ही एक एक बोटी पे मसाला अच्छी तरीके से लग जाएगा। इसलिए आप हाथों को अच्छे से पहले धो लीजिए, उसके बाद ही आप ये काम करिए। देखिए मैं किस तरीके से इसे मिक्स कर रही, रही हूँ। इसे इसी तरीके से हमें मिक्स करना है। मैंने चिकन में मसाला अच्छे से लगा लिया है। अब इसमें मैं तेल ऐड करूँगी। तीन से चार टेबल स्पून भर के मैं तेल डाल दूँगी। ये जिसमें मैंने प्याज को लाल किया था, ये वही ऑयल है। अब इसमें हम फ्राई ऑनियन डाल देंगे, ये तली हुई प्याज डाल देंगे। एक मुट्ठी में भर के इसमें डाल दूंगी। इस तरीके से हाथों से थोड़ा सा दबा दीजिए इसे और डाल दीजिए, थोड़ा सा और डाल दूंगी। और इसे भी हम चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
देखिए, मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अभी मैं इसे ओवरनाइट के लिए रख दूँगी, इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी। मैं इसे कल बनाऊँगी। अगर आप चाहे तो आधा या एक घंटा भी इसे मैरिनेट करके रख सकते हो। इससे मसाला अच्छे तरीके से चिकन में चला जाता है और चिकन भी अच्छा सॉफ्ट होता है। यहाँ पर मैंने एक किलो बासमती चावल लिया है। इसे मैंने एक घंटा भिगो के रखा था। अब यहाँ पर एक पतीली चढ़ा देंगे। इसमें मैंने चावल का डबल पानी डाला है। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। दो टेबल स्पून भर के नमक डाल देंगे। आप टेंशन मत लीजिएगा, ये पानी हमें इस निकालना ही है तो नमक भी निकल जाएगा। जितना चावलों को चाहिए बस उतना ही उसमें रहेगा। इसमें हम कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। ये मैंने 20 से 25 काली मिरी लिया है, 10 से 12 लौंग लिया है, दो दालचीनी के टुकड़े, दो बड़ी इलायची, दो तेज़पत्ते और ये मैंने एक टीस्पून शाहजीरा लिया है। शाहजीरा नहीं है आपके पास तो आप ज़ीरा भी डाल सकते हो। इसमें हम थोड़ा सा पुदीना और थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे और इसे ढक के उबाल आने तक पकने देंगे। देखिए पानी में उबाल आना स्टार्ट हो रहा है। अब इसमें हम एक नींबू का रस डाल देंगे। ये आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे चावल हमारे बहुत ही खिले खिले और एकदम सफ़ेद बनते हैं। अब इसमें हम चावल डाल देंगे। चावलों का पानी निकाल दीजिए और उसमें फिर ऐड कर दीजिए। अब हमें चावलों को 80% पकाना है। पूरा, पूरी तरीके से हमें इसे गलाना नहीं है, 80% ही हमें बनाना है। बाकी का 20% वो गोश्त के साथ बन जाएगा, गल जाएगा। अगर हमने पूरा चावल अभी ही पका लिया तो हमारे चावल गीले हो जाएंगे, अच्छे नहीं बनेंगे। इसीलिए इस बात का ध्यान रखिए कि हमें सिर्फ चावलों को 80% ही गलाना है। अब इसे मैं ढक के पकने दूंगी। चलिए चेक करते हैं हमारे चावलों को। मैं आपको एक दाना इस तरीके से तोड़ के बताती हूँ। देखिए इसमें अभी हल्की कसर बाकी है, ये पूरी तरीके से गला नहीं है। इस वक्त हम इसे छान लेंगे, इसका पूरा पानी निकाल लेंगे। हमने चावलों को छान लिया है और एक पतीली में हम मैरिनेट किया हुआ पूरा मटन दाल, सॉरी चिकन डाल देंगे। आप चाहे तो जिसमें बना रहे हो वो उस पतीली में भी बना सकते हो। मैंने इसे फ्रिज में रखा था इसलिए मैंने छोटी पतीली में डाल के रखा था। इसमें मैं नींबू का रस डालने भूल गई थी, तो इस वक्त मैं इसमें नींबू का, एक नींबू का रस डाल दूंगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इस वक्त आप अपना नमक वगैरह चेक कर लीजिए, कोई चीज़ की कमी लग रही हो तो आप डाल सकते हो। इसमें मैं पुदीना और हरा धनिया डाल दूंगी थोड़े से और इसे भी चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
इसमें मैं बिलिस्ता डाल दूँगी। दो मुट्ठी भर के बिलिस्ता डाल दीजिए इसमें। ये सब चीज़ों से ही अभी हमारा मसाला बनेगा। इसे अच्छे से मिला लीजिए और इसे हाथों की मदद से चारों तरफ अच्छे से इसे फैला लीजिए। अब जिस पतीली में मेरा चिकन मैरिनेट करके रखा था उसमें मैंने हाफ कप पानी डाल के उसका मसाला पूरा इसमें डाल दिया है। इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे हम, क्योंकि चिकन भी अपना पानी रिलीज़ करेगा। ये मैंने केवड़ा एसेंस लिया है, इसके मैं दो से तीन बूंद डाल दूँगी। दो से तीन बूंद से ज़्यादा आप मत डालिएगा, वरना biryani में कड़वापन आ जाएगा। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा हरा धनिया, पुदीना और बिलिस्ता डाल देंगे, तली हुई प्याज। अच्छे से चारों तरफ आप इसे छिड़क दीजिए। देखा आपने, मैंने इसमें पानी ज़्यादा नहीं ऐड किया है, सिर्फ हाफ कप पानी ही डाला है मैंने। अब इसमें हम चावलों को डाल देंगे जिसे हमने छान के रखा हुआ था। अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला के आप चावलों को डाल दीजिए। पूरे चावल हम इसमें डाल देंगे। ये बहुत आसानी से बन जाती है biryani. अगर आपके यहाँ मेहमान आने वाले हैं तो आप इसे एक दिन पहले भी मैरिनेट करके रख सकते हो, दूसरे दिन बना सकते हो। बहुत जल्दी हो जाता है। खाली हमें चावलों को उबाल के ही डालना पड़ता है, बाकी तो हम मैरिनेट करके रख ही चुके होते हैं। अब इसके ऊपर हम इस तरीके से तली हुई प्याज डाल देंगे और इसके ऊपर ऑयल डालेंगे हम। ये बिलिस्ते का ही ऑयल है, तली हुई प्याज का ही ऑयल है। आप चाहें तो घी को भी पिघला के डाल सकते हो। मैंने इसे चारों तरफ अच्छे से डाल दिया है। दो से तीन टेबल स्पून भर के डाला है मैंने। अब इस पर मैं थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर छिड़क दूंगी। ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा सा ही डालिएगा। ये मैंने केसर को थोड़ा गरम दूध में भिगो के रखा था, इसे हम डाल देंगे। इससे biryani में बहुत अच्छा फ्लेवर भी आएगा और खुशबू भी आएगी। मैं ये पूरा डाल दूंगी चारों तरफ अच्छी तरीके से।
अब इसमें मैं ये लिक्विड कलर है, इससे डाल दूँगी। कलर आप अपने हिसाब से ऑरेंज या रेड कोई भी डाल सकते हो, ग्रीन भी डाल सकते हो। मैंने येलो कलर डाला है। अब इसे मैं एल्यूमिनियम फॉइल से अच्छी तरीके से कवर कर दूँगी। इससे हमारी स्टीम अंदर ही बनी रहेगी, बाहर नहीं निकलेगी, जिससे कि हमारे चिकन को और चावलों को गलने का एक अच्छा सा मौका मिल जाएगा। अच्छी तरीके से हमारे चिकन और चावल गल जाएंगे। इसे अच्छे से मैं सील कर दूँगी इस तरीके से। अगर आप चाहो तो सिर्फ ढक्कन भी ढक सकते हो और उसके ऊपर कोई वज़न चीज़ रख दीजिए जिससे स्टीम बाहर ना निकले। यहाँ पर मैंने एक तवे को रख दिया है गर्म होने के लिए। जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा मैं उस पर इस पतीले को रख दूँगी और इसके ऊपर मैं ढक्कन ढक दूँगी और इसे हाई फ्लेम पे मैं पाँच मिनट और उसके बाद मैं इसे तीस मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे पकने दूँगी। चलिए अब तीस मिनट बाद इसे हम खोल के देखेंगे। तीस मिनट तक इसे बिल्कुल भी मत खोलिएगा आप, मीडियम टू लो फ्लेम पे पकने दीजिएगा। याद रहे स्टार्टिंग में हमें हाई फ्लेम पे पाँच मिनट पकाना है। चलिए तीस मिनट हो चुका है, मेरे घर में पूरी खुशबू फैल चुकी है। चलिए इसे खोल के देखते हैं। आहा, देखिए कितनी मज़ेदार सी हमारी biryani रेडी हो चुकी है। देखिए एल्यूमिनियम फॉइल लगाने से पूरी स्टीम इसके अंदर ही थी। अब इसके ऊपर मैं हरा धनिया और पुदीना डाल दूंगी। गैस का फ्लेम बंद कर देना। मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब इसे मैं ढक के एक पाँच मिनट के लिए रहने दूंगी। पाँच मिनट बाद इसे हम सर्व करेंगे। देखिए कितने मज़ेदार हमारी biryani रेडी हो चुकी है। इतनी खुशबू फैली है हमारे घर में। देखिए मैं इसका चावल बताती हूँ आपको। देखिए इसका चावल कितना खिला खिला बना है। इसी तरह आप भी ध्यान रखिए, चावलों को उबालने का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। हद से ज़्यादा नहीं हमें इसे गलाना है। चलिए इसे सर्व करते हैं। देखिए हमारी कितनी मज़ेदार सी biryani रेडी हो चुकी है। biryani की खासियत यही होती है कि चावल उसमें अच्छे हो। चावल अगर ज़रा भी ख़राब हो जाए तो पूरी biryani का मज़ा ख़राब हो जाता है। इसीलिए चावलों को पकाते टाइम ये बात का ध्यान ज़रूर रखिए आप कि 80% ही उसे गलाइए, 80% से ज़्यादा मत पकाइए। उसके बाद उसे आप दम पे जब रखोगे तो 20% पक जाएगा, क्योंकि ये हम kachhe gosht ki biryani बनाए हैं, पके हुए गोश्त की नहीं। पके हुए गोश्त की biryani के लिए हम पूरा कुक करते हैं चावलों को।
देखिए कितनी मज़ेदार सी हमारी biryani रेडी हो चुकी है। आप लोग मुझे कमेंट में बताइए कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। चलिए चलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।